तो आईए हम लोग क्लास शुरू करते हैं कल से जैसा की ग्यात है कि कल के क्लास से हम लोग अब वर्लिस्टी को हमने शुरू किया है और वर्लिस्टी में सबसे पहला हमने जो अध्याय लिया है वहाँ परबोधन है आज इसके बारे में कल हमने आपको बताया भी था सबसे पहले आप मुझे बताईए कि परबोधर में आज हमें कहां से शुरू करना है परबोधर में आज हम लोगों को कहां से शुरू करना है परबोधर में आज हमें कहां से अध्यार सुरू करना है अच्छा बैग्ग्राउंड से सुरू करना है ठीक है आज का विशे होगा सबसे पहले कि प्रवोधर काम दुष्ट भूमी क्या है पहले हम लोग इसके बारे में चर्चा करें ठीक है अच्छा हो गया है ठीक है थोड़ा साथ डिटेल्स जो है उन बातों को आप लिख लिजिए जो कल हमने चार पॉइंट बताए थे उसके बारे में थोड़ा थोड़ा आप आज लिख लिजिए और इसके बाद हम लोग अगला जो है पॉइंट को लेगे ठीक है तो लिखिए प्रवोधन का प्रिष्ट भूमी प्रवोधन का प्रिष्ट भूमी लिखिए लिखिए प्रवोधन का विकास प्रवोधन का विकास सेवेंटीन और एटीन सेंचुरी में सेवेंटीन और एटीन सेंचुरी में एउरोप में हुआ सेवेंटीन और एटीन सेंचुरी में एउरोप में हुआ इस विचार के पीछे इस विचरधारक के उद्भाव के पीछे इस विचरधारक के उद्भाव के पीछे इवरोपिय समाज इवरोपिय समाज कि आर्थिक, कि आर्थिक, समार्थिक, साम्षणिक, राज्रदिक, जीवन में होने वाले, सकरात्मत परिवर्तन, मुख्य रूप से उतर दाई था, जैसे, नमबर वन पहला, आर्थिक प्रिष्ट भूमी, पहला लिखिये, आर्थिक प्रिष्ट भूमी, आर्थिक प्रिष्ट भूमी, सवेंटीन और एटीन सेंचुरी में, सेवेंटीन और एटीन सेंचुरी में, कि उरोप में, आर्थिक प्रिष्ट में, बहु आयामी अस्तर पर, आर्थिक प्रिष्ट में, बहु आयामी अस्तर पर, परिवर्तन हुआ, बहु आयामी अस्तर पर परिवर्तन हुआ, क्रिशि, उद्योग, बेपार बानिजिये, आदी छेत्रों में, आ भुद्पुर्व परिवर्तन होने लगे, आदी छेत्रों में आ भुद्पुर्व परिवर्तन होने लगे, आ भुद्पुर्व परिवर्तन होने लगे, और पुंजीबाद, और पुंजीबाद, बीचरधारा और पुंजवादी विचरधारा पुए आधार प्राप्ता होने लगार अधार प्राप्ता होने लगा आधार होने लगा यह कुझ सब्थ yum कि अरंब होने का यहां कुझी बाद का अरंब होने का आरंब होने का पहला दौर था जिसे पनिजेवादी पुझिवाद कहा जाता है जिसे पनिजेवादी पुझिवाद कहा जाता है जिसे पनिजेवादी पुझिवाद कहा जाता है नमबर टू दूसरा एक ग jury लोक में का भीम diversity ओर तखने की कह स्षैतम ये होने वाली क्राण़府 और गर्ट में विज्ञान एवंके इस्टे दने वाली क्राण़। जिसके परिडाम सोरुप मानो समाज मानो समाज के बिचारधारक एक वैज्यानिक अधार प्राप्थ हुआ एक वैज्यानिक अधार प्राप्थ हुआ एक वैज्यानिक अधार प्राप्थ हुआ जिसके अधार पर वह अस्थापित परमपरा जिसके अधार पर वह अस्थापित परमपरा कि बिवस्था कि संस्था को स्विकार अथ्वा अस्विकार करने की बाद करने की बाद यानि मानों का तर्क बुद्धीबाद और मजबूत हुआ और मजबूत हुआ और मुखर भी मैंने कहा और मजबूत हुआ और मुखर भी मजबूत हुआ और मुखर भी फुरस्टो खड़ी पाई नमबर थ्री नमबर थ्री 17th century में इंगलेंड का राजमतिक शिंतक इंगलेंड का राजमतिक शिंतक राजमतिक शिंतक जोंनओर जोंन लोंन अड़्ेंड जान लोग जान लोग जान लोग के माद्यम से अनुहोबाद के विचर्धारा को भी का विचर्धारा को भी अनुहोबाद के विचाअधारा को भी इंपरी सीजम और अनुहोबाद को अंग्रेजी में प्राप्त होने लगाद है जो मानों के प्रकृतिक अधिकारों मानों के प्रकृतिक अधिकार के साथी साथ समतावादी समाज समतावादी समाज तर्था समतावादी समाज तर्था राधिक उनारवाद कि उदारबाद का समर्थन कर रहा था समताबादी समाज तथा राजनितिक उदारबाद का समर्थन कर रहा था राजनितिक उदारबाद का समर्थन कर रहा था बच्चो यहां थोड़ा सा हम चाहते हैं इन दोनों जो टर्म है उसको आप समझ लिजिए यह यह जो है समताबाद क्या है अनुभावाद क्या है अनुभावाद क्या है अनुभावाद क्या है समताबाद क्या है और उदारवाद क्या है इसको समझ लिया जाए हम इसके बाद आगे वहें क्योंकि यह तीनों टर्म बहुत मज़कूर है इन तीनों का बाद में आप देखो कि इवरोप में समाज का निर्माण हुआ इवरोप में संस्कृति का निर्माण हुआ इवरोप में अर्फ नवस्था का निर्माण हुआ तो उनके निर्माण में इनका भी युगदान था इसलिए जनूरी है कि हमें समझना चाहिए उदारबाद किसे कहते हैं समताबाद किसे कहते हैं अनुभाबाद किसे कहते हैं बुद्धिवाद किसे कहते हैं इन चीजों को समझना चाहिए कि अपने से कोई बताएगा कि वाट इस इम्पिरिसिजम अनुवाब क्या होता है कोई बच्चा आपके और से बताएगा अनुवाबाद क्या होता है कि जोती आप बताएगे जोती यदि आप मरी अवास उत रही है आप बताएगे क्या होता है अनुवाबाद कि बिल्कुल प्रियंका ने सही कहा बहुत सुंदर ठीक ना सोनम का भी उत्तर बहुत अच्छा है बहुत बढ़िया देखिए कि सोनम ने और प्रियंका ने उतर दिया कि बुद्धी की अनुवाबाद का अर्थ होता है कि हम अपने अनुवाओ से जो कुछ शिखते है अनुवाओ से जो हम कुछ शिखते हैं है न उसको अनुवाबाद करute कि शमजियों बाद कि ए ये जोड महुत है है कि यह जोड में, कि आपको गोट दिखाई दे रहा है। जड़ा को बोड दिखाई दे रहा है। लिखा हुए चीज दिखाई दे रहा है। ली टीक है। ठीक है, ये जोन लॉक है, ये लिन नाइट का है, जोन लॉक का हम कहा है, इसका समय जो है, वह सबन्दीव संचुनी है, इसका समय सबन्दीव संचुनी है, और यहां इंगलेंड का क्या है, राजमितिक दाशनिक, इंगलेंड का राजमितिक दाशनिक, लोग कहता है, कि कहता है, कि जब हमारा जन्द होता है, जब हमारा जन्द होता है, उस समय हमारा दिमाद यह है, कोरे कागज, कोरे कागज के तरफ, बिल्कुल सफिग होता है, बिल्कुल सफिग होता है, जब हमारा जन्द होता है, तो हमारा दिमाद, हमारा मैंड, हमारा वक्तिक्स, कोरे कागज के तरफ, बिल्कुल सफिग होता है, उस पर कुछ भी लिखा नहीं होता है, वो बिल्कुल सफिग होता है, और जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, तो हम अन्भों के द्वारा हम नई नई बातों को शिखते हैं, जिन बातों का पहले से हमारे पास ज्ञान महीं था, जिन बातों के बारे में पहले से हमें जनकारी नहीं था, जन्व के बाद जब बड़े होते हैं, तो रोज कुछ न कुछ सिखते हैं, अन्भों के द्वारा सिखते हैं, लोग कहता है, और इसके बार लोग कहता है कि जब समाज में सारे लोग अपने जन्द के समय एक थे समाज में सारे लोग अपने जन्द के समय एक थे सबका दिमाग पोरे कागज था तो कोई भी वैकति जन्म जात है कि अधिकानों का दावाद नहीं कर सकता भाता है जब जंक के समय समी लोग समान थे तो कोई वैकति जन्म चहार पर यह दावा नहीं कर सकता कि हम स्रेश्ट हैं और हमें अधिकार अधिक मिलना चहिए यानि राहुल गांधी हो अकलेस यादो हो तैज़स्व यादो हो यह जितने लेता है यह लोग इसलिए दावा नहीं कर सकते कि कोई गांधी के परिवार में पैदा हुआ है इसलिए वह सासन करेगा नहीं शासन करने का अधिकार उसको रहेगा जिसके पास अनुभाव अधिक होगा और अनुभाव जन्म के अधार पर नहीं होता है बलकि हम धीरे-धीरे उसको गरहण करते हैं और इसी बात के अधार पर बच्चो लौक ने समतावादी समाज के निर्मान करने का सुझाओ देता है समतावादी समाज जिसमें किसी व्यक्ति के पास जन्म सिद अधिकार नहीं होगा किसी व्यक्ति के पास जन्म जात अधिकार नहीं होगा जिसके पास अनुभव अधिक होगा उसके पास अधिकार अधिक होगा यह लॉजिकल है तो यह अधो बात है और यह समतावादी अब हम देखते हैं उदारवाद क्या है देखिए उदारवाद बच्चों एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है बहुत बड़ा कंसेप्ट है यह अधिक उदारवाद एक ऐसा कंसेप्ट है कि इसी से निकला है पुझी बात उदारवाद से निकला है कि पुझी बात भ्याते हैं अधिक उदारवाद जो है आप समझेए घ्ञां से कोई छोडा वोडा कंस्ट नहीं यह बहुत बड़ा पिछाएं अधिक उदारवाद क्या नहीं होता है समझेए बाद बोड के मातिव से उदारवाद कहता है कि मानों जो मानों है वहाँ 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 मानों विमेक्सिल होता है मानों विमेक्सिल होता है मानों क्या होता है विमेक्सिल होता है उसके पास दिमाग होता है आभी क्या करता है कि मानों हो सुभाव से अच्छा होता है सुभाव से अच्छा होता है मानों विमेक्सिल होता है अर मानों सुवाव से अच्छा होता है। यह मैं नहीं कहता हूँ लौक कहता है। आगे क्या कहता है। इसलिए मानों को अधिकार मिलना चाहिए। अधिकार मिलना चाहिए, मानव को अधिकार मिलना चाहिए, किसली अधिकार मिलना चाहिए, अधिकार मिलना चाहिए, यह निर्गाइ करने के लिए, नुबर बन रागनी कैसा चाहता है वह रागनी कैसा चाहता है वह समाज कैसा चाहता है वह भर कैसा चाहता है वह सही कैसा चाहता है यह लोग कहता है बस एक मिनट समय थोड़ा और दीजिए एक बार हम रिपीट करते हैं उनको जोडने के लिए कि लोग कहता है कि लोग है कि ए ओवर सी के लोग जॉन लोग वो कहता है कि मानों मानों सुभाव से अच्छा होता है अच्छा होता है और मानों विव्यक्षिर होता है तो मानों के पास अधिकार बीना चाहिए तक्निवा बिना किसी बागा के दिसीजन ले सके क्या ले सके दिसीजन ले सके आप प्रस्न यह है कि मानों क्या डिसीजन लेगा मानों क्या निरने लेगा तो लोग कहता है कि मानों निरने लेगा कि राजनीत कैसा होगी तो लोग कहता है कि मानों ने कहा निर्ने के द्वारा कि राजनीत होगी तो राजा मिरणकुष नहींWow मानों निर्न कुश नहीं रहेगा बलकि सिमिद रहेगा क्योंकि जंता का सिवक नमबर वन मानों ने कहा कि समाज कैसा होगा तो मानों ने कहा कि समाज समताबादी होगा समाज क्या होगा समताबादी होगा सोरी इधर में दिखा इधर रहा है में इधर लिखता इधर इधर में लिखता रादिनित कैसा होगा हुए मानों ने कहा कि लाओ्धीद होगा सिमित Raivant हो बादो कि email की समाज की जाओ तो मानों में पहल है इसमाज समय नादि किण धर्व कैसा होगा मानों नहीं कहा की धर्व देख नहीं होगा फिर अग जलस्ता था ओगा बच्चों इन सब का जड़ जो है जड़ वह उदारबाद है इन सब का जड़ कौन है उदारबाद है जड़ी एक सब कहा जाए आपसे पुछा जाए कि ये वताओ ये जितना बदला हुआ है उसके पीछे किसका हाथ है बच्चों आपसे सवाल UPSC में पुछा जाए कि जितना बदला हुआ है तो आपका उत्र बिल्कुल सिंपल होगा और संशेथ में होगा तो अगला सवाल पूछेगा तो अगला सवाल पूछेगा हाँ हाँ विद्या विद्या एकॉनमी क्या होगी पूझी वादी विद्या लोट करनो अग्ष्टा क्या होगी पूझी वादी होगी बेस्ट ऑन कैपिटलिजम ध्यान रखना ठीक है अब आपसे ये पूछा जाएगा कि चलो हम माली कि जितना बदलाव हो रहा है उसके पीछे किसी का हाथ है उद्यारवाद का अगला सवालों दागता है अच्छा ये बताओ कि कौन सा ऐसा विचारक है जिसके विचारविया सबसे पहले उद्यारवाद दिखाई देता है सबसे पहले तो आप कहोगे कि सर इंगलैंड का राजनितिक दार्षनिक है उसका नाम है जॉन लॉक और इसलिए बच्चो जॉ लॉक को कह जाता है कि ही वादी फादर आफ लिबर लिजन यानि उद्रवाद का पिता को जो है जॉन लॉक यह उद्रवाद का पिता है जॉन लॉक इस बात को जाने तो आईए हम तीनों तर्म के बारे में समझ दिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि मुझे लगता है कि आपने बैग्राउंड में कितने पॉइंट लिखा है बैग्राउंड में कितने पॉइंट हमने डिल कर दिया कितने पॉइंट का हम लोगों ने ब्याख्या कर दिया तीन या चार तीन सभीतात तीन है तो आप चोथा लिखिए चोथा चोथा पॉइंट लिखिए लिखिए तो तक वही है एवरोप में एक मजबूत मद्वर्का हुद है इवरोप में एक मजबूत मद्वर्का हुद है मद्वर्का हुद है मद्वर्का हुद है लिखे एवरोप में होने वाले आर्थिक विकास के कारद, होने वाले आर्थिक विकास के कारद, एक मजबूत और सम्रिध, एक मजबूत और सम्रिध, मध्यवर्ग का उदे हुआ, एक मजबूत और सम्रिध, मध्यवर्ग का उदे हुआ, जो बुद्धी बार, जो बुद्धी बार, जो बुद्धी बार, जो बुद्धी बार, मनवताबाद के जनिये, जो बुद्धी बार, एवं मनवताबाद के जनिये, एवरोप में एक नभी ने, एक नभी समाज का, सिर्जद करना चाहता है, सिर्जद करना चाहता है, सिर्जद करना चाहता है, जैसा की बाद में, जैसा की बाद में, होने वाली, फ्रांचिसी क्रांथी के बाद, दिखाई देता है, फ्रांचिसी क्रांथी के बाद दिखाई देता है, जिसके कार, 17th और 18th सेंजरी में, एवरोप में परबोधन का विचारधारा, फरतिस्थित हुआ, लोग पूरिये हुआ, अब हम अगला गुद्दा लेते हैं, पर गुदद की बिखेस्ता है, या आप कांसकते हैं इसका स्वरूप, या आप कांसकते हैं, इसका प्रकृति सबका मत्तब एगी है पर वोदर की स्वारू प्रकृति नेचर करेक्टर आफ एलाइटमिंट एलाइटमिंट तो आईए हम लोग देखते हैं कि पर वोदर की क्या विजशता हैं मैं एक-एक को लिखता हूँ आप पीछे से आप नोड़ कीजिए लिखते रहिए सब्सक्राइट तर्थ गुतिवाद तर्थ गुतिवाद पहला आए तर्थ गुतिवाद दूसरा मनुतावाद दूसरा है मनुतावाद दूसरा है मनुतावाद कितरा है संददददददददददददददददददददद द्रथ गुत गुतिवाद जाइ लिखते रहिए घए ल गुतम नोड़ कीजिए लिखते द्धतिवाद भी विखते रहिए इनला टिता बाइसमँ आउसाा भाल आउसा आदसा सटा साद侏िका साद侏िका धू an प्रवंधृ बार प्रवंधं है। एवम देवबाद प्रकृति बाद एवम देवबाद प्रकृति बाद और देवबाद ये प्रबुधन का मूल विशेष्टाई अमन पहले तो इसको नोट कर लो यहां प्रबुधन का मूल विशेष्टाई है ठीक है अब मुझे लगता है इन सबके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको हम बता देते हैं इनको लिखने की जरुवत नहीं है आप इनको समझ लीजिए और हम धीरे धीरे बोलेंगे समझा देंगे इसको हम और आप चाहेंगे तो जब हम समझाएंगे उस समय आप लिख सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ लिखने वाला चीज नहीं है यह बीचार है आइडियोंजी है बीचा धारा है सोच है एक दर्शन है तो जो बीचार होते हैं उनको समझना दोता है उनको रटना नहीं होता है और निखले से काम नहीं चलता है जब तक यह समझें समझे बात सबसे पहला हमने लिए कि तरक गुद्धी बाद तरक गुद्धीबाद यानि इसमें एक संद्ध है तर्क दूसरा संद्धी और दिसरा संद्ध है वाद तर्क दूसरा बुद्धी और तीसरा वाद कि तीनों को मिलाते हैं तो बनता है तर्ग दुदीवा तर्ग का मुद्ण होता है जाज करने को जाज करने को क्या शरी है क्या शरी है क्या दर्ग है कि तर्ग है उसका मतलब है जाज करने कि क्या शरी है और क्या गलत और जाज कैसे करने को अब आप पूछेंगे बुद्धी क्या होता है क्यों कि क्या है एक चेतना pouring दुश्तर क्या आदा कंसस्य से भुदी क्या होता शेतना है दूके दुट हर्जित ग्यान है आ रजित ग्यान यह अभरगण को ए होता है कि बुद्धी के जरिये या जाज करना क्या सही है और क्या दलत है और वाद का मतलब क्या है वाद का मतलब होता है विचारधारा इसका मतलब विचारधार यानि तर्क बुद्धी बाद एक ऐसी विचारधारा है जिसमें मानों बुद्धी के सारे किसी बात को जानने का प्रियास करता है या जानने का प्रियास करता है कि कौन सही है कौन गलत है और इसके लिए वो क्या करता है बिज्ञान का सहारा लेता है इसके लिए बिज्ञान का सहारा लेता है और बिज्ञान कहता है पहले पर्योकर पहले पर्योकर और यदि पर्मान सही आता है तब तो ठीक है पर्मान गलत आता है तब तो गलत है कि यानी तर्थबु दिवाद एक वईग्यानिक विचाधा जिसमें परियोक के मातिमसी जाज के मातिम से समिक्षा के मातिम से है न हम परमाण निकालते और यदी परड़ाम यानि कि परमाण यदी परमाण हमारे अपेक्छा के अनुरूप आते हैं तो हम कहते हैं विप्रीद आते हैं हम कहते हैं गलत है क्योंकि इसका प्रयोग कहता है इसमें सचाई नहीं कि इसको कहते हम तर्क बुद्धी बात करें ज्यांते न बच्चों अपने जीवन में आप इन बातों को लागू कर यह बातें के वल पढ़ने के लिए नहीं है इनका महत्व यहीं नहीं है कि आपने परिच्छा मिली दिया पास कर गए आये सब्सक्राइब इसका महत्व पूरे जीवन में है यह यह साथों को यह यह साथों पिसस्ताओं को आप अपने जीवन में उतार लेते हैं तो मैं दवा कर सकता हूं कि आपको जीवन में कहीं भी कभी और किसी से भी समस्याद नहीं होगी कारण तो यह यह जो निर्ण देता है बच्चो जो इसका दिर में होता है वो कभी गलत नहीं है यहां से जो होगा गलत हो सकता है यहां से जो होगा गलत है यानि जो भावक आटमी है वह कभी कभी परेशान तो हो जाएगा लेकिन जो भावक नहीं है जो दिमाग से काम करता है वह कभी वह कभी परेशान नहीं हो ठीक है तो बच्चों इस बात को द्यान रखना कि चाहे वार करना मैंने कहा चाहे वार करना चाहे प्रेम करना हमेशा दिमाग से करना यहां से करना ठीक है लेकिन यहां से जरूर करना आप फिल नहीं करेंगे ठीक है चलिए अगला में लेता हूँ मनोतावाद अगला में लेता हूँ मनोतावाद इसमें दो शब्द है मानू और दुसरा हो गया वाद इसमें दो सब्द है मानू और बाद और दोनों को मिलाते हैं तो बनता है मनोता बाद अब जो मानू है इसका बता है इंसान मानू का बता है इंसान मानू का प्यार होता है इंसान व्यक्ति इंसान कहिए या दाति कहिए जो बाद है इसका मत्ता होता है भी जानदा इसका अधुनता है भी जानदा यानि जो मनोता बाद है इसका अर्थ हुआ एक ऐसी विचानधारा से जो इनसान के बारे में समझे जो इनसान को अध्यान करें जो इनसान के बारे में सोचें उसके प्रती समर्पित रहें जो इनसान के संबेदर जो इनसान के दर्प यो समझे जो इनसान को समान बें जो इनसान के उनती के लिए काम करें जो इंसान के प्रतिवाद हो जो इंसान के प्रतिवाद हो उससे कहते हैं अब इसे विचार धारा जो मानों के प्रती समर्पीत हो जो मानों के प्रती प्रतिवद्ध हो जो मानों के रिए चिंता करे जो मानों के इच्छा को सम्मान करे जो मानों के प्रती सानभूती दिखाए जो मानों के संवेदना को समझे जो मानों के क्लेस दुख दर्द को समझे कि जो हमेशा मानाओ के लिए सोचे जो मानो को कद्र में रखे जो मानो को के अ मैं रखे जो मानो को कै 20 में रखे उससे हम कहते हैं है बिल्कुल पहुन पांडे किशी लीए पौन ने कहा कि यही कारण है कि हम हमारे अध्यायन के लिए जितने विशे डेवलप किये गए उनको हम क्या करते हैं इसे हम कहते हैं मनोता वाद के द्यान देना बच्चो बस एक मिनट का समय में लेता है जब मत देकाल था मत देकाल जब मत देकाल था यानि पुनर जागरण से पहले मत देकाल का मत देकाल यह पुनर जागरण है इसके पहले मत देकाल का मत देकाल का मत देकाल है कि यूरोप में जब मत देकाल हुआ था उसके पहले का सब्सक्राइब आप देखोगे कि यूरोप में जो पुनर जागरण का समय था वह क्या था कि पुटेंट तू सिक्स्टीन सच्ट उसके पहले एवोग जो है वह मत देकाल में रहता था जैसे भारत भारत में भी प्राशीन काल के बाद देखोगे कि हर्ष के पतन के बाद हर्ष के बाद हर्षवर्धन के बाद जो दौर शुरू हुआ वह भारत ने भी मद्देकाल का दौर था जिसको हम समंतवाद का दौर भी कहते हैं इस दौर में क्या हुए इस दौर में आप देखो कि मंद्देकाल में दौर था यह समाज हैं यह समाज हैं क्या है समाज हैं यह समाज में देखोगे परभावत धर्म का परभावत था राजा नाजर दिरह कुस्त। कुछ नोग के पास बहुन अधिकार लुता, जिनको पुरीःवार गादे थे, जिनको समत का देथे, जिनको लॉट का देथे, इस समाज सामंत वालित लोगे पास अधिकार अधिक्था अधिक्था अधिकार अधिक्था। और ऐसे लोग कुलीन वर्ग कहलाते थे, क्या कहलाते थे, कुलीन वर्ग, क्या कहलाते थे, सामन्त वर्ग, क्या कहलाते थे, लॉड, लॉड, सामन्त और कुलीन वर्ग, एलिट क्लास, उस समय जो अर्थ विवस्था था, अर्थ विवस्था था, वहां समंध बादी था, वहां समंध बादी था, यानि जो अर्थ विवस्था है वहां समंध बादी था, यानि इसका मुद्ला हुगा, कि इसमें उद्धिवो, मुद्राप, नगर, बेपार, बैर्ट, ये सब डेवलप नहीं थे, ये सब डेवलप नहीं थे. जब हम ये कहें, बच्चों, कि मद्दिकाल का जो इकॉनमी था, मेरी बातों को ध्यान से सुनना, देखो, मेरा मानना है, कि भाई, पढ़ना एक ही बार है, मेरा तो काम में पढ़ाना है, लेकिन आपका काम, रोज-रोज क्लास लेना नहीं है, हम चाहते हैं, कि मेरा क्लास करने के बाद, आप जिस स्यवा को प्राप्त करना चाहते हैं, उसका प्राप्ती हो जाए, फिर बार-बार आपको पढ़ना ना पढ़े, मेरा इच्छा है, तो जो भी करिए मन लगा करें, दो बिकल कुना चाहिए, देखो, दो बिकल कुना चाहिए, नमबर एक, या तो हम अपना जान दे देंगे, बलिदान कर देंगे, या तो हम छोड़ देंगे, बीज में रहना घातक होता है, या तो हमसे नहीं होगा भाई मैं हाँ जोड़ता हूं या तो मैं किसी भी किम्मत पर इसे प्राब्त हो है कि दोनों अच्छे होते हैं के जो यह का दिया कि हम नहीं करेंगे वह कुछ दूसरा कर लिया वह कुछ दूसरा कर लिया और जो कह दिया कि हम करेंगे वह भी कर लिया लेकिन जो बिच बिचवा है इधर भी उधर भी वह न इधर कर रहेगा न उधर भी और ऐसे दिरू उमारे जाते हैं बेकारी इसलिए मैंने कहा कि जब हम यह कहें आपसे कि मद्यकाल का जो इकॉनमी अर्फ विवस्था वह समंत्वादी तो इसका तत्परे क्या होगा तो इसका तत्परे होगा नंबर वन उद्योग सिल्प का विकास बहुत अधिक नहीं होगा उद्योग सिल्प का विकास अधिक नहीं होगा नंबर टू जब उद्योग सिल्प का विकास अधिक नहीं होगा तो बेपार बनिजे का विकास अधिक नहीं होगा नंबर टू जब बेपार बनिजे का विकास नहीं हो तो मुद्रा का बैंग का बीमा कंपनी का विकास नहीं हो जब इन सब का विकास नहीं होगा तो नगरों का विकास नहीं होगा जब नगरों का विकास नहीं होगा तो शिच्छा का विकास नहीं होगा तो बिग्यान कखनेगी का विकास नहीं होगा नहीं होगा तो उस समाज का विकास नहीं होगा तो वह समाज जड़ हो जाएगा जड़ गती हीन हो जाएगा उसमें गती का अभाव हो जाएगा यह चीज मद्दिकाल में था जब पूरा एकॉनमी ग्राम अधारित हो गया था ग्राम अधारित मत्तब गाओं तक सिमित रहे बाहर से आधान प्रदान नहीं होता था तो मद्दिकाल में क्या था बच्चों कि मानों का कोई कदर नहीं था मानों का कोई सम्मान नहीं था मद्दिकाल में मानों किवल एक साधन था साधन नहीं था कैसे यह ध़क हो गया और यह समन्ध हो गये उनिर्वार्द में इन दोनों में गठजोर होता था किसमे किसमे धर्म और जो कुलिन वर्ग है कुलिन वर्ग जो धनी लोग है इन दोनों में आपस में गठजोर होता था और यह दोनों क्या करते थे कि मिल जूल करके उस राज्यकार जितना संपती है और जितना अधिकार है उस पर अपना कबजा कर ले दे थे वह इनके कबजे में आ जाता थे और लोगों से कहते थे कि जो धर्म में कहा गया है उसको माल लो हां अमन जो धर्म में कहा गया है उसको माल उसका विरोध मत करो अगवान खुष्टा कर देगा आप याद करो कि यूरोप में माटिन लूथर का नाम आप सुने हो माटिन लूथर से पहले कि यूरोप में जो व्यक्ति रोमन कैथोलिक चर्च का बुराई करता था उसको जिन्दा जला दिया जाता था उसको जिन्दा दफन कर दिया जाता था इसने भगवान का अपमान किया है यानि मत्यकाल में धर्म कैसा था ऐसा धर्म था जिसके सामने मानों का इंसान का कोई कदर नहीं अब क्या है अब परबोधन में यहां बदल भी है अब परबोधन में यहां कहां जाने लगां कि कोई कोई भी विवस्था बनाई जाएगी ज्यान दखना इसको परबोधन कहता है कि कोई भी विचारधारा बनाई जाएगी तो उसमें देखा जाएगा कि वह विचारधारा कि वह संस्था वह कानून वह परंपरा मानों के हितमे है की नहीं यदि वह मानों के हितमे नहीं है तो हम इसे संदार नहीं करें दिस इस वाट इसको कहते हैं मनोता बाद करें अब आईए संदा बाद क्यों चलते हैं जिसके वह आपको बने बता हैं कि संदा बाद के वह में हम बता हैं कि संदा बाद कि संदा बाद है संद कि संदा बाद कि संदा बता है कि संदा बीचार करें और इसका मत्बता है विचार कि बात करें जो ओज निच कि बाद करें कि बाद करें कि बाद करें कि उस्से हम संदा बाद करें कि अधर sash आएसे बिचार भारा कि यो बराबरी की बात करें कर जो संदा की बात करें जो बंदुता की बात करें जो भाईचारे की बात करें जो ओच लिज की बात ना करें उसको कहते हैं समता अब देगों को लक्सों हो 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 है कि मद्देकाल में क्या था है हुआ है मद्देकाल में कि आप देखो कि कि मल्दे चांव देखा इस एप एसि यह यह व्यवह तो यह जिए यह गया है यह यूरॉप हो गया और यह इंडिया हो गया यह भार्प हो गया यह यह दो समाथ है जो समाथ है यहां का कैसा है यहां बैठा है पुरोई यहां बैठा है पुरोई बैठा हुआ है अधर यहां में नमबर टू पे नमबर वन है नमनु टू पिम उटू है जो अधिके में हुए अधिक आर अधिस्य की इसान किसी में है के मंदून इसी में है सिर्फ कार्ट थिक भार्त में हो प्लेकर कि भार्त में आपको दिखाई देरा है । कि इधारव यो युद्धाएर ដ कि अब भार्थ है कि अब भार्थ में देखते हैं जो समाध है तो ऐसे यहां बेठा रहे ब्रावट हो गया नमबर एक में नमबर दो में छत्रिया हो गया छत्रिया हो गया नमबर फ्री वैस्य हो गया और नमबर फॉर सुद्र हो गया यह समाज है इंडिया है और यह समाज है जूरोप मोर और लेस एक समाज में दोनों में बहुत अंतर नहीं है जैसे यहां चार है यहां तीन क्लास है यहां चार क्लास है यहां तीन क्लास है इवरोप में जो पुरिद्वर्ट है और धार्त्र क्या है च्छत्रिय होगा और यूरोप में तो कि सब्सक्राइब और भारत में सब्सक्राइब मद्धिवर्ट चुकि पढ़ाली का है तो मद्धिवर्ट का मत्तव हुआ कि इंडिया की यहां जाए कहां पर यह ब्राह्मन में आ रहा है इंडिया में यह कहां जाएगा ब्राह्मन में क्योंकि वेदों का पढ़ने का वेदों का पढ़ने का दिकार कि इसको था ब्राह्मन को था ठीक राइट तो ध्यान जाएगा यह मद्धिकारिम समाज का इस्ट्व कर आप अब दी अलुविओने लौक एप यह लौक गया मिथ ऐसक अनद कि दर्मन में दुविए अनुवर में नुवर में लूटत अनुवर में लुटत अनुवर लौक ने कहा कि यहां पर हमने यह देखा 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 यहां परोहित से लौक ने एवरोप का जो परोहित है कि आपको यह अधिकार किसने दिया है लोग जो है इवरोप के पुर्वहित यानि चर्च चर्च और पुरिनवर्ण से कहा कि आपको यह अधिकार कौन दिया है तो पुर्वहित ने कहा कौन शाधिकार कुलिनवर्ण ने कहा कौन शाधिकार भी बात कर रहे हैं लोग ने कहा कि मैं यह जानना चाहता हूं कि आप राज्य को एक पैसा कर नहीं देते हैं ज्यान से मेरी बात को संचो आप राजी को एक पैसा टैक्स नहीं देते हैं एक पैसा राजी को टैक्स आप नहीं देते हैं आप दोनों लोग आप दोनों राजे राजी को एक पैसा टैक्स नहीं देते हैं कौन कौन चर्च और कुली जबकि फ्रांस के अंदर जितना जमीन है उस जमीन का 40 परसें तुमारे अपास है प्रांस में जितना जमीन है उस जमीन का 40 परसेंट प्रदिकार किसका किसका है चर्च का है और कुलीन का है और 40 परसेंट जमीन पर कब्जा करने के बाजू एक पैसा तुम टैक्स नहीं देते हो मेरा पहला सवाल है लोग कहता है का और बताओ और क्या तुमको समस्या है लोग ने कहा कि हमारा दूसरा समस्या है कि राज के अंदर जितने बड़े-बड़े पद है आईएस पी-स जजज इंजिनियर डॉक्टर कि सांसर बिधाय और सब तुम ही लोग बनते हों कि या तो पुरोईत बनता है या तुम बनते हों जबकी और भी समाज में बित्वान लोग है और भी पढ़े दिखे लोग है जो जज बन सकते हैं जो सेना में बड़े पद को प्राप्त कर सकते हैं जो डॉक्तर बन सकते हैं लेकिन तुम लोग कहते हो दोनों कुलीर और चर्च कि तुम नहीं बन सकते हैं हमने कहा क्यों नहीं बन सकते क्या मेरे मेरे योगिता नहीं है तुम दोनों कहते हो यहां योगिता नहीं यहां जन्म जात अधिकार चाहिए तुम बताओ तुम्हारा खंदान का नाम क्या है तुम किस कुल में पैदा हुए हो तुम्हारे पीता का नाम क्या है तुम्हारा खंदान क्या है तुम्हारा फेमली क्या है वाली यह बनाओ तो मुझे यह भी समस्या है कि योगता का कोई महत्व नहीं केवल यहां पर परिवार रख्ट खूंड खूंड रख्ट और किस परिवार से तुम संबंदित हो इस से भी मैं नराज हूँ तो इन दोनों ने लौक से पूछा तो आप क्या कहना चाहते हैं आखिर दोनों से समस्या है तो आखिर यह समस्या क्यों है आज तक किसी नहीं कहा आज तक किसी नहीं कहा कि यह समस्या है तब लौक ने कहा कि मेरी बातों को ध्यान से दोनों सुन किसको चर्च को और कुरिनवर को कहा कि जब हम पैदा होते हैं हम तुम या यह जब हम पैदा होते हैं हम चर्च या यह कुरिनवर तीनों का धिमाग कोरे कागज दा यूकार कोरे कागज था शार हम तीनों नने कर दर्च जो भी हांशित किया जो भी शिखा जो भी भूला अनुभो के मात्यम से प्राप्त होता है तो फिर तुम कैसे कह सकते हो कि तुम्हें कर न देने का तुम्हें कर न देने का या बिना योगिता के राज्य के बड़े पदों पर नौकरी पाने का अधिकार है तुम कैसे कह सकते हो यह तुम्हारा जन्मजात अधिकार है क्योंकि जन्म के समय तुम भी और हम भी दोनों समान थे यानि लौक का कहना था कि जो कर विवस्था है टैक्सिज है वह सब के लिए एक होना चाहिए चाहे राजा हो चाहे रंग हो चाहे उच हो चाहे नीच हो है सबको कर देना पड़ेगा अपनी अपनी हैसियत के नुशा है और दुस्रा समाज में सभी व्यक्ति को एक तरह का अधिकार मिद्णा चाहे में कि यानि समाज समतावादी समनता का लुह इस समाज में कोई यह नहीं कर सकता कि मैं ब्राह्मन हूं तो मुझे अधिकार मिलन कोई यह नहीं कर सकता कि मैं छत्रिय हूं तो मुझे अधिकार मिलना चाहिए को यह नहीं कर सकता कि तुम शुद्र हो तुमको अधिकार नहीं मिलेगा क्योंकि आप किसी को शुद्र नहीं कर करते हैं कारण वह अभी व्यक्ति आरो उसे फिड़तिन अधिकार दिया है इस धरती ने सबको एक तरह का थि कलिए जब हमारा जन्म को नबर बन जीने सब्सक्तों नेने सब्सक्तुन और जीने का थिकार के लिए प्धन प्रापक करने सब्सक्त he पिए इन तीनों को सब को मिला है। चाहे शुदर हो, चाहे वैसे हो, चाहे ब्रामन हो, चाहे चछतरी हो, चाहे चर्च हो, चाहे तुरोहित हो, चाहे पुणिरवर्ग। इसको कहते हैं समताबादी समाज यानि ऐसा समाज जो समनता परधारित हो जिसमें किसी भी दो व्यक्ति के बीच लिंग, रंग, वर्ग, खांदान, रब्त, छेत्र, भासा, आधी के धार पर विभाजल नहीं किया जाए अगला पॉइंट है इह लो सम्ने इह लोता है इह लो पॉइंट है जो एए संद एए, एए कमात वृताया, एए कमात वृताया, एए मिशिया, और लुपिए, एँ संद, एँ संद, कि लपिका मत्लब वोता हैं। कि अ 누भी है कि धर्म के बारेमें वह अध्यातनिके बारेमें पढ़ लुद दरम अध्यातनिके बारेमhmen एफ यहाने चल्थी कि की हमारे सास्त्रों में दो तरह के लोग बताएगा है दो तरह के लोग को बताएगा है देख यह है और इसको कहते हैं लोकिक लोग अंगरेजी में वर्डली वर्डली किसको कहले हैं पार लोकिक पार लोकिक अंगरेजी में कहले हैं मेटाफिजिकल यह पार लोकिक और यह लोकिक दो लोग बताएगा है दो वर्ड बताएगा है एक पार लोकिक और लोकिक इसको हम स्वरव भी कहते हैं इसको हम स्वरव भी कहते हैं जहां भगवान रहतें लोग मानते हैं इसको कहते हैं लोकिक जहां आदमी रहता है जिस लोग में इंसान रहता है जिस लोग में आदमी रहता है जिसमें मानों नहीं रहता है भगवान रहता है उसे हम पारलोकिक कहते है आप देखें है आप उसको समझें हैं हैं दोन लोग तो हमारे सांथे हैं पारलादिक लॉट ही अब पर वह दोनों के बारा में क्या कहता है कि हमें समझना होगा समझे próximo कि जो पृण्व कहता है कि कादा तरह ister कि देखो वाई, हम तो कि मन बुद्धी से ही, कि मन बुद्धी से चीजों को समझते हैं। लेकिन जो हमारी बुद्धी है, वा यहां पर काम नहीं करती है। यहां पर आते हैं, तो बुद्धी हमारा साथ छोड़ देती है। हम कितना तर्क करें। रगवान कहां पर है, वो क्या खाता है, वो कहा रहता है, वो कम सोता है, वो कम हसता है, वो क्या करता है। इसका कोई अंत नहीं एक मानो के बारे में हम बता सकते बुद्धी के दूरा मानो क्या खाता है कम सोता है कब रहता है कब हस्ता है लेकिन भगवान के बारे में इन प्रस्थों का उत्तर देना हमारे बसकी बाद लेकिन दुनिया को यह दुनिया को यहां भरते हैं इस दुनिया को के मादन से विग्ञान के मादन से समझे। लेकिन जो इस दुनिया की हम बात करते हैं तो इसको हम बुद्धी के द्वारा नहीं समझ सकते हैं तो फिर हम कैसे समझेंगे तो मानो कहता है इसको समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा विश्वास करना है इसको समझने का मार्ग गुद्धी नहीं है, बलकि क्या है? फेट, यानि की विश्वास है, यानि कमिक्षन है, इस दुनिया को समझने का राज्ता बुंती नहीं है, विश्वास है, बगवान है, तो मान लो बगवान, बगवान क्या खाते हैं, बगवान अंगूर खाते हैं, मान लो अंगूर खाते हैं, बगवान सोते कहां है, उनका जो बिछावन है, उनका जो सोने का जो अस्थान है, और सोना का बना हुआ है, गोर्ण से बना हुआ है, हीरा से बना हुआ हुआ है, मान means you cannot use reason to prove God भगवान को से भी करने के लिए you can't use reason the only way to know God is not reason but faith conviction, बिश्वास अब देखेंगे, अब परबोधन क्या कहता है परबोधन कहता है मेरा इसका निश्कर्श है परबोधन कहता है कि सुनो जब तुम बुद्धी के द्वार उस दुनिया को नहीं जान पाते हो जब तुम बुद्धी के द्वारा उस जगत को नहीं जान पाते हो तो अपना समय ब्यर्थ में क्यों करवाते है जिसको तुम्हारे पास जानने का साधन ही नहीं तो बिना वजह अपना समय बरबाद क्यों करते हो तो उस मानों ने कहा कि मैं क्या करूँ तब जितने विचारक हैं सबने कहा कि हम लोग बताते हैं तिन क्या जितना तुमने अपना स्रम अपना लेबर जितना तुमने अपना स्रम अपना गूती उस भगवान को जानने क्रें लगाया उत्रा तुम इस दुनिया में इस धर्ती में जहां तुम रहते हो इसमें लगाओ इसमें लगाओगे तो आर्थिक विकास होगा समाजिक विकास होगा संकृतिक विकास होगा कोई गरीब नहीं रहेगा कोई भुखे नहीं सुएगा सबके लिए इलाज का इलाज का हास्पिचर होगा सबके लिए स्कूल कॉलेज होगा सुख सुविधा होगा और लोग कहना सुरू करेंगे अपना घर ही स्वर्ग है अपना घर ही स्वर्ग है ये परबोधन का मेसेज है don't waste your time about the heaven why not work to make this land heaven अपना समय उस स्वर्ग को जानने के लिए भरवाग मत करो बेर्थ है क्यों नहीं जहां रहते हैं उसे स्वर्ग बना बच्चो इसका परडाम जानते हो क्या हुगा इंगलाइड में अध्योगी क्रांती हुई याद करो इंगलाइड में अध्योगी क्रांती हुई यही बचा है जब मानों ने अपना पूरा धन अपना पूरा मन इस धर्थी को स्वर्ग बनाने के लिए लगाना शुरू किया बहुत एडवांस डवलाप्मिट हुआ और इंगलाइड दुनिया का सबसे धनी राष्ट हो गया उस अध्योगी क्रांती ने इंगलाइड का रहन शहन सोच पहनावा परत्वार सब को बदड़ लाता अब कोई गरीब नहीं है सब धनी हो गए एशो अराम की जीवन जीन लगए श्वर्ग क्या करता है श्वर्ग यहीं देता है कि वहां कोई दुखी नहीं राता है सब लोग सुखी राते हैं अच्छा सब खाने को मिलता है तो भाई जब घर में आपका स्वर्ग बन जाएगा कुछ स्वर्ग के बारे में सोचना आप क्यों चिंता करते हैं कि यह आपका है कि लोकिता ठीक है बच्चों समय होगा तो बताइएगा समय तो कि मेरे पास अभी घड़ी है नहीं ठीक है अब मैं अगला पॉइंट लेता हूं अगला जो पॉइंट है वह आशा बात है ओके ओके वह क्या है इसका मतलब क्या है अशा बात है हाए हो अपने बने आहसे भुट है हमें कभी भी निरास नहीं होना चाहिए हमें कभी भी निरास नहीं होना चाहिए कि हमेशा आशावान बने रहना चाहिए आशा बात कहता है कि देखो यह परिवर्तन होता है हुआ प्रकृत का मियम होता है जो परिवर्तन होता है वह प्रकृत का मियम होता है यानि दुनिया में कुछ भी अस्थाईन है कि दुनिया में कुछ भी अस्थाइल नहीं वहां परिवर्तम सील है वहां परिवर्तम सील है अधाँ देखो कितना सुन्दर बात कहता है अधाँ हमारा दुख हमारा दुख हमारा सोचल भी अस्थाइल है भी अस्थाइल है नहीं कितना लॉजिकल है कितना तार्किक है आप इसको यहां से पढ़िए यह पूरा दर्शन है फिलोसोफी है इसमें तर्क है आप पढ़िए यहां से आसाबात कार्थ होता है कि हमें आसा बादी रहना चाहिए हमें निरास नहीं होना चाहिए हमें निरास नहीं होना चाहिए हमें आसा बादी रहना चाहिए कि आगे क्या कहता है आगे कहता है कि जो परिवर्तन होता है जो परिवर्तन होता है वह प्रकृत कामियम होता है वह प्रकृत कामियम होता है यानि क्लाइमेट पर भी बदला होता है ठंडी गर्मी वर्षात इसमें बदला होता है परिवर्तन प्रकृत कामियम है कि दुनिया में कोई अस्थाई जब दुनिया में कुछ भी अस्थाई नहीं है कि इसका है कि हमारा दुख है हमारा बैद अन्याय सोसाभियस थाए उसका भी खादमा होना है उसका भी समाप्त होना है उसका भी उन्मुलन होना है लेकिन यदि हम निरास हो जाएंगे तो यह नहीं होगा यदि हम निरास हो जाएंगे तो बचल क्या होगा हम परियास को छोड़ेंगे तो हम परियास को छोड़ेंगे तो परिवर्तन रुख जाएगा जब परिवर्तन रुख जाएगा तो दुख बढ़ जाएगा अन्याय बढ़ जाएगा इसलिए हमें किसी भी हलात में अपनी आसा को नहीं छोड़ना है क्योंकि अंदकार के बाद सदेव उजाला के बाद सदेव अंदकार आता है कभी ऐसा नहीं हुआ है कि हमेशा अंदकार ही अंदकार है और हमेशा प्रकासी प्रकास है यह नेचर का लौ है कि पहले अंधेरा होगा उजाला होगा फिर अंधेरा होगा उजाला होगा लेकिन हमें अपनी आसा को नहीं छोड़ना है अगला में लेता हूँ अगला है सांसिता अगला है सांसिता सांसिता यहां दे किसका साब्दी करत है सांसिता सांसिता सांस दिखाओ सांस दिखाओ भय लुक्त बनो भय लुक्त बनो यह कहता है सांसिता यह कहता है सांस दिखाओ यह कहता है भय लुक्त बनो दर को छोटे कि यह क्यों कहता है सुनिए इसका बाद कि यह काता है कि तुम जानते हो कि बुद्धी का कोई भी निर्ने तुम जानते हो कि बुद्धी का कोई भी निर्ने तुम जाते हो कि बुद्धी का विर्मे गलत नहीं होती है बुद्धी का विर्मे गलत नहीं होती है लेकिन तुम फिर भी इसे मानने से दर्गते हूँ फिर भी तुम इसे मानने से दर्गते हूँ दखिये कितना लॉजिकल है अजब कितना लॉज रगाते है यामे क्लास है कितना लगाते है 30 मज्ट से लेता हूं कि शारी आट से 11 रुपीज़ता है है सिर्ट बच्चे निकलते सर्द्य बताईए बता है तब तक बच जाता है साड़े क्यारा है है आका सुरू हो जाता है है यानि को जो मैंत चार गंटा बोलना पड़ता है है appelle वनिंग्रीज थ seulement क्लास तो अो प्योर इंग्लिस में रिख निंग्लिश में कर शात्तर बच्चे पुरा इंग्लिश क्लास कैने इसे आपका हिंदी मझाश हो ति कि कि हम लोगों से सीखिए आप भी मेरत करें जीवन में कुछ भी प्राप करना है बिना मेरत करें इसे सीखिए मेरत करें सब्सक्राइब सब्सक्राइब गलब नहीं होता है ठीक है पार लोग मैं बात बताओंगा इंग्लीज वो कैसा सुधारेंगे हम लोग चर्चा करेंगे बाद में ठीक है बताओंगे खाली रहेंगे दुश्य देखो दिल्ली से इलाबाद आने का मतलब यह नहीं है कि मैंने काम छोड़ दिया है जो मैं वहां क्याम करता था यहां भी कर रहां देखो यह किताब मैंने आज मनाई है देखो दिबेटिंग इंडिया इस किताब में बताया गया है कि पिछले हिंदुस्तान में प्राचीन काल से हम लोग इतना आपस में हम लोग ओपन होते हैं कि हम लोग कभी भी डिबेट करते हैं यानि हम किसी के साथ सामती रखते हैं नहीं रखते हैं लेकिन सब को बोलने का आजादी हम स्विकार करते हैं कि आजी भंगया है तो यहां भी आए किताब एक किताब और वह किताब भी एक बच्चे को दिये हैं पढ़िए चीकिए कि उद्धी करने में कभी गलत नहीं होता है बस थोड़ा सब्धानी पिर भी तुम माने से ड़ते होते हैं पल्वी ठीक है मेरा एजुकेशन जो है क्लास 11 तक यादि मैट्रिक और इंटर पल्वी क्लास 11 मैट्रिक और इंटर तक मैं हिंदी मातिन से पढ़ा हूँ इसके बाद बीए में एलल बी मैंने इंग्रिस माध्यव से किया है चुकि उस समय हमारे पास शहर में जाने का आउसर नहीं था इसलिए हम बच्पन से किसी कर्णमिंट में किसी इंग्रिस मिडियोव स्कूल में नहीं जा पाएं लेकिन इंटर के बाद जैसे मौका मिरा तो हमने अपने आग को इंग्रिस मध्यव में पढ़ाई कि इलाबाद मेरा जो विश्मित्याल है इलाबाद इलाबाद यूनिवर्सिटिस हम ने जो है अध्यां किया है यहां से जुकेशन लिया है ठीक है शरीया लोग आगे बढ़ते हैं तो यह कहता है कि बुद्धी कभी गलत निरने नहीं देती है फिर भी तुम मानने से डरते हो इसलिए डरते हो क्योंकि तुम परंपरा के साथ जीना चाहते है तुम परंपरा के साथ जीना चाहते है जब की बुद्धी जब की बुद्धी के अरिवटत की बात करना है तो अरिवटत की बात करना है तुम्सक्षार प्रवाट्विंस कषा DOWN है कि करण है को आंध परिवब्धान से कुनो 있습니다 क्षोनिधा कंभ सकते हैं कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है- पास भी और डिर लम दर्ता गी कि इन लोजिकल है समझाते है बस एक से कने बुद्धी का निर्मे कभी गलत नहीं होती है फिर भी तुम दरते हो तुम जानते हो कि बुद्धी का निर्मे कभी गलत नहीं हो यह फिर भी डरते हो तुम इसलिए डरते हो क्योंकि तुम परंपरा के साथ जीना चाहते हो तुम परंपरा के साथ जीना चाहते हो क्योंगी परंपरा तुमें वक्षा देते हैं परिवरतंग चनोति देता है और चनोति लेने के बढ़ जोनेहों सकता है पास भी अबक्षन एक मैं एक्जाम्पल देता हूं एक मैं एक्जाम्पल देता हूं बच्छो एक्जाम्पल सुनी वाद यह एक्जाम्पल जो है इसी कोचिंगा जो मैं एक्जाम्पल दे रहा है वह इसी कोचिंग एक्जाम्पल इसी कोचिंग एक्जाम्पल इलाबाद का आप नहीं जानते हैं तो जान जाएए जो इलाबाद का चहगा है इलाबाद का जो ब्रांच इसको पहले देखते थे पांडे सर कि पवन पांडे देखते थे इस कोचिं का और यह हमको देखा हुआ घटना है तो उनका एक भाई आयारेस हो चुका था उनका एक भाई चोटा भाई आयारेस हो चुका था जो उनसे छोटा था जिसको हम मतलब तीम भाई है तो बीच वाई आयारेस हो चुका था जो सबसे छोटा भाई के वह एंजीनियर था अब तो इसका शनली भाई था पैसा बहुत कमाता था अमेरिका में जो इंजीनियर था अब देखिए क्या हुआ जो आयारेस था उसने इससे कहा इससे कह यह सा करें कि तुम भी ठ्राइब करो इबर आईएस तो बोला कि यार नौकरी छोड़ना पड़े आईएस त्यारी करने के लिए मुझे अमेरिका से भारत हाना पड़े जौब छोड़ना पड़े तब यह जो था इसने इसको भरोषा दिलाया इसने इसको भरोषा दिलाया कि तुम नौकरी की चिंदा मित करो हम है तो मेरा पड़ आयारे से इंडिया में भी बड़े बड़ी कंपनिया हैं हम तुमको रखवा देए एक बार तुम काम करो नौकरी छोड़ो त्यारी करो उस्तों नौकरी छोड़ो नौकरी छोड़ो और त्यारी किया जिस साल नौकरी छोड़ा उसी साल वो बन गया आया इस उसी साल बन गया आया इस उसके अगले साल बन गया आया इस और उसका काडर क्या मिला यूपी यह एक्जांपल है अब मैं इसको समझाता हूँ यह यह बंदा यह बंदा नौकरी नहीं छोड़ता तो आईएस नहीं बंदा यदि यह बंदा नौकरी नहीं छोड़ता तो आईएस नहीं बंदा लेकिन आईएस नहीं बंदा लेकिन लाखों रुपया जो इसका सलरी था वो मिलता रहता इसका जीवन चलता रहता कि दिशिज परंपरा कि दिशिज क्या है परंपरा क्योंकि सुरच्छा है कि चलो कम से कम मेरा शल्री पाच लग रुपे तो है मेरा शल्री तो है पाच लग रुपे हम आइस नहीं बनेंगे तो कम से कम पाच लग तो है में पास यानि हम परिवर्तल से डर रहे हैं जब यह बंदा नौकरी छोड़ता है तो इसमें परंपरा को छोड़ दिया यानि सुरक्षा को छोड़ दिया किसको पकड़ा परिवर्तन को पकड़ा तो वहां चुनोती है क्या है पास भी और फेल भी पास वाइस अब फेल तो रोड़ पर आगए फेल तो सनक पर आगए इसलिए जो समाने व्यक्ति होता है वहां परिवर्तन से धरता है कारण कि वहां अर्ष भी है और फर्ष भी है और जो परंपराबादी होता है वह कहता है कि मुझे अर्ष पर नहीं जाना है चलो कमसका अपनी कार्तो है हमें जो है मर्सेडिज नहीं चाहिए हमें हमारे पास मारती एक हंड्रेड है काम चला लेगे चल रहा काम हमें मर्सेडिज नहीं चाहिए हमें जो है फ्राठी नहीं चाहिए हमें भी म् धवूर्ट नहीं चाहिए हमारा जीद तो हाय वह ऑप परंपराबादी है क्योंकि उसको डर लगता है कि हो सकता है कि स्कूटर हो भी ह coach नकल जये अ जो परिवर्तन बादी होता है तो कहता है या तो BMW आ नहीं तो पाइदर इस जो है स्कूटर से मैं नहीं चलूगा या तो BMW नहीं तो पाइदर और ऐसे बच्छी आई इस बना चाहिए तो यह आपका है आशा बाप साशिक तक है लास्ट देता है इसको सवावति कर देते हैं लास्ट है लास्ट है बच्चों प्रगटी वाद इसी को हम कहते है देवाद इसी को हम कहते है देवाद देखिए यह वीचारधारा क्या है समझे बात यह कहता है कि यह धर्ती है और यह स्वाद है यह धर्ती है यह स्वाद है यानि यह लोगिक है और यह पार्वाविक है और यह गार्वाववों प्या कहता है कि इसका खे का आप लिप अजयुकर अजयुकर ओर इसका गेभ़ी अजयुकर दोनों का आपना आप लगर अजय और यह तके आप यह कहता है कि यह न तो अपने शेत्र का दिखरबन करता है नहीं यहां जाता है स्वर्ण नहीं दोनों का अपने अलाग अलाग छेत्रों का विभादन की जागिए कि इसी बात पर इस परबोधन के बिद्वान कहते हैं क्या कहते हैं जान से सुनी बहुत अच्छी बात हो लाएं कहा यह चल्च है कि इससे कहा यह ब्रामन है कि इससे कहा इवरोप में चर्च से कहा इंडिया में ब्रामन से कहा क्या कहा सुनिये जाने से हुआ है कि हुँ कहा है कि तुम यह बता है कि लोगों के धार्मिक जीवन बार बार लोगों के धार्मिक जीवन भी तुम लोग शचय क्यों करते हैं तुम दो लोग करते हों कौन कहता है जो बिद्वान ​​ हो कहता है जो पढ़ाली के लोगंकर ऑन कहता है कि इसके बाज तर्क बुधि बाद है बिग्यान का ग्यान ऑ कहता है कि तुम दोनो चर्च और ब्रहाण कि दोनों तो लोगों के नीजी जीवन में बिना वज़ा रोज-्रोज आस्ता छेप क्यों करते हूं है आरे भाई छोड़ो और जिस तरह से पूजा करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं से उनको छोड़ो रोज-रोज हम देखता है रोज-रोज हम देखते हैं तुम दोनों का अस्तषेप होता रहता है तब चर्च ने कहा ब्रावन ने कहा कि हमें लोगों के नीजी धार्मिक जीवन में हस्तषेप करने का अधिकार है तब उस विद्वान ने कहा कि अधिकार कहा से तो का भगवान ने दिया पाले से हैं यानि हमें अधिकार दिया गया है कि हम लोगों को बताएं कि उन्हें अपने धर्म का पालन कैसे करना चाहिए ताम वहां कांध आता है कौन आता है कांध आता है यहां दरीज्चों हो किγ है यह कांध जो है इसका जल्म हुआ था जर्मनी एritos कि रेइओं दो कांध आता है और कांट कहता है किस से कहता है चर्च से कहता है किस से कहता है ब्रामर से कहता है क्या कहता है कहता है सुख माना की मेरे सदावली पर ज्यांदे माना की इस धर्दी को किसी भगवान ने पढ़ा है माना कि इस धर्दी को किसी गौड में बनाया है किसी मर्सीहा ने बनाया है किसे कहता है चल्स से कहता है ब्रामर से कहता है मान लिया इस धर्दी को किसी भगवान ने बनाया है लेकिन एक बार बनाने के बार भगवान भी बार बार इसमें बिना वज़ा लोगों के धार्मिक जीवन में कोई थस्तशेप नहीं करता है उनको छोड़ देता है कि जैसे वे जीना चाहते है जीए भगवान रोज रोज उनके जीवन में थस्तशेप नहीं करते है बस थोड़ा हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हस्तशेप नहीं करते है ठीक है, बस एक सेक्ड होगे, ठीक वैसे, कांट एक्जाम्पल देता है बच्चु, ठीक वैसे, जैसे, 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 मान लुए घड़ी है, यह घड़ी है, यह पारव हो गया, इच्छे हो गया, मान लुए घड़ी है, ठीक, तांड कहता है, घड़ी बनाने वाद, जो वाच्चमेन है, जो वाच्चमेन है, वा घड़ी को बना देता है, और एक बार इसका टाइम भी मिला देता हूं, कितना बज़ा है, अभी देर बज़ा है, अभी बज़ा है, वन ठर्टी पीम बज़ा है, देर बज़ा है, बार बार बहुत, अपने अनुसार इस घरी को डिस्टरब नहीं करता है ऐसा नहीं करता है कि जब इक्षा उतना बजाते हैं अब घर में आते हैं पिता जी जो है पिता जी गुश्चा में है तो हमने कह दिया कि भाई अभी तो कितना टाइप उड़ा अच्छे बज़ रहा है जब कि रात का दो बज़ रहा है ऐसा वाच्में नहीं करता है कांट यहीं कहता है कि जैसे वाच्में घरी बनाने के बाद घरी को छोड़ देता है ठीक उसी तरह से भगवान इस धरती को बनाने के बाद धरती को छोड़ तब तुमको अधिकार किस ने दिया जब भगवान ने छोड़ दिया तो हूँ आर यू फिर तुम को होते हो और यह कह करके और यह कह करके कांट ने धार्मिक छेत्र में चर्च का जो जो हर्तशेव हो रहा था उस पर उसने रोक लगा थी और आपको भी अच्छा लगा होगा और कल फर्चो यानि की मंडे को हम लोग चर्चा करेंगे रूसों के बारे में और कांट के बारे में आप लोग पढ़के आईएगा थैंक यू गॉड ब्लेस यू एब नाइस दे